जीना तो आदमी के साथ है, जीना तो पड़शी के साथ है, काम तो कलिक्स के साथ करना है, जीना तो परिवार में है, उन पर महनत नहीं हुई, और महनत नहीं हुई तो result है सामने, आज बंदूकें सिर्फ बारत-पाकिस्तान बॉर्डर पे नहीं तनी हुई, एक 47 घरघर में जानी हुई है, क्योंकि हमने वह महनत नहीं कहीं, और फिर हम कहते हैं, इंसान इसा होता चला जा रहा है, होगा, बाइडिफॉल्ट होगा, क्योंकि जेस ख्लास रूम में हम बच्चे को विने, क्या आप सिखाते हैं, वो, विद्द्या ददती विने, हम का गीत रटाते हैं उसी classroom में खड़े होके हम बच्चे को कहते हैं कि you are one of the 40 and you have to be one of the best in the 40 आपको इन 40 बच्चों में सबसे बहले आके खड़ होना है और हर बच्चे को हम कह रहे हैं और साथ साथ हम हर बच्चे को सिखा रहे हैं कि विद्यादाती विनियम विनियादाती पात्रता कहां से एगी contradiction है हमारे content में और हमारे processes में मैं इसलिए करहा हूँ कि शायद इस forum पे रखके मैं इस बात को कह सकता हूँ आज अगर मैं किसी essay school के सामने खड़े हो के यह बात करना चाहूँ जिसके classroom में एक classroom में सौ बच्चे बैठके पढ़ रहे हैं मैं शायद उसको नहीं कह पाँगा क्योंकि उसको पहले मुझे उसकी वो problem solve करनी है पर कम से कम जिस forum में आज मैं खड़ा हूँ fortunate हूँ मैं इस forum के साथ बात रखने के लिए कि मैं इस इन मुद्दों पे आप से बात कर पा रहा हूँ कर सकता हूँ और आप शायद उस उस बात को समझ सकते हैं priority से आपके मन में जब मैं बात कह रहा हूँ तो यह question नहीं घुम रहा हम कैसे करें यार हमको तो देड़ सो बच्चे क्लास में बठा के पढ़ने पढ़ रहा हैं ऐसी होगा so हमारा content बहुत confusing है पूरे के पूरे school system को एक nice ray से देखने की ज़रूत है जहां हम बहुत अच्छा deliver कर पा रहे हैं वहां हम अच्छी teaching कर पा रहे हैं अच्छा learning अभी नहीं है learning नहीं है उसका प्रिमान है कि कि किसी भी पढ़े लिखे आदमी के बारे में आप guarantee नहीं ले पाएंगे कि आदमी जब सड़क पर गाड़ी चलाएगा तो traffic rules का violation नहीं करेगा पढ़ाया तो था आपने किसी एक appropriate level पर आके आपने traffic rules का chapter पढ़ाया था how to drive safe का chapter पढ़ाया था लेकिन learning नहीं हुई इस तरफ teaching हुई यह उस बात का पिर्माण है learning हो गई होती तो जिन्दगी भर के लिए हो गई होती 2 plus 2 जिस वक्त आप learn करा देते हैं 90 साल की उमरे में वे आदमी मरेगा तो 5 नहीं बोलेगा 4 नहीं बोलेगा साड़े तीन पर भी सहमत नहीं होगा क्योंकि 2 plus 2 आपने learn करा दिया लेकिन driving के rules, safety के rules आप learn नहीं कराते हैं आप teach करते हैं there is a basic difference between teaching and learning और वो हम society में देख पा रहे हैं society engineers मांगती है आपसे एक school के रूप में आपसे doctors मांगती है, अच्छे professionals मांगती है लेकिन वही society, that's why I said मैं स्वार्थ के तहता है हूँ आपके पास में यह मेरा स्वार्थ है, जह society को मैं represent कर रहा हूँ मैं बहुत छोटे से हिस्से को उसके represent कर रहा हूँ लेकिन एक educator से एक principal से, एक teacher से एक management of education से एक education minister से, अगर मैं इस तरफ आके ख़़आ हो जाओ यह society वो content मांग रही है आज कि साब हमने धाई साल का अपना बच्चा आपको दिया आपको उसको physics पढ़ाना है, physics पढ़ाई है, chemistry पढ़ाना है, chemistry पढ़ाई है लेकिन जब वापस दें तो एक अच्छा skilled आदमी भी हो लेकिन एक आदमी भी अच्छा हो उसमें अभी हम fail है क्या कर रहे हैं हम लोग गीता रटा रहे हैं underline कर लिजएगा गीता पढ़ा नहीं रहे है, रटा रहे हैं हम value education पढ़ा रहे हैं, value of education नहीं पढ़ा रहे है value education के नाम पर कुछ घटना है, मेरे साथ घटी है, अपने घटना है मैं एक classroom में गया, वहाँ मेह संयोग था गांधी जी ने सफाई के बारे में क्या कहा है, यह पढ़ाया जा रहा था obviously it was a government school और उस कमरे में जाले लगे हुए थे जिन डेस्ट पर बच्चे नहीं बैठे हुए थे, उन डेस्ट को सुबह किसी ने साफ नहीं किया था और कमरे की बाकी हालत क्या होगी, आप अंदाजा लगा सकते है और हम गांधी जी के तीन chapter पढ़ाके, गांधी जी के तीन सिद्धान पढ़ाके सफाई के बारे में क्या सिद्धान थे, उस बच्चे को पासिंग मार्क्स देंगे, जब वो कौपी में लिख देगा और हम अपनी इतिसरी कर लेंगे कि हमने तो सिखा दिया था सफाई, अब नहीं आई तो हम क्या करें हम फॉर्मल्टी कर रहे हैं पढ़ाने के नाम पे, वहाँ पे खड़े होके, और ऐसा बहुत सारी चीज़ों में हो रहा है, कुछ जाने हो रहा है, कुछ जाने हो रहा है, हिमानसों जिस दिन मेरे पास आये थे, मैंने उनको चानक दो तीन उधारन दिये थे, कितना कंट्रे चैसे हाते हैं तो बच्चे की जिन्दगी में कही नहीं और से आती है, 360 डिग्री पढ़ाते हैं। यहां कहानी खत्म हो जाती है, हमने अच्छा सोचा होगा कुछ, एक अच्छा words का, अच्छा grammar का, अच्छा craft of some, अच्छे write-up का craft क्या होता है, एक visualization of, in that appropriate age learning पर क्या होता है, उन सब के बारे में सोचके एक कहानी इंट्रडूश की, लेकिन उस कहानी का अंतर क्या पड़ा, उ उस कहानी का बच्चे पर impact पड़ता है कि इस दुनिया में जीने के लिए सबसे पहली जरूत है सुन्दर दिखना, और सुन्दर दिखने के लिए भली fair and lovely लगानी पड़े, या किसी के उपर तेजाफ फेकना पड़े, आप सोचके देखिए, कि आप ही के school में पढ़ने वा उन पर क्या बीत्ती होगी जिन्द, और यहीं से एक बड़ा social divide सुरू होता चला जाता है, हमने जानबूच के नहीं किया यह, अंजाने में हो रहा है हमसे, पर इस जैसे कितनी घटना है हम नहीं कर रहा है और, हम एक हिंदी में विलोम सब्ध पढ़ाते हैं, हम विलोम सब् आकाश का विलोम, धर्ती, धर्ती का उल्टा आकाश, दिन का उल्टा रात, रात का उल्टा दिन, मैं इस फोरम से सारे educators बैठे हुए हैं, पूछना चाहता हूं कि यह तीनों उधारन जो मैंने लिए, धर्ती का उल्टा आकाश, दिन का उल्टा रात, स्तरी का उल्टा पु एक दूसरे को पूरा करते हैं। लेकिन क्योंकि हमको बच्चे को ग्रामर पढ़ानी थी, क्योंकि हमारे पास में शायद विलोम शब्द पढ़ाने के लिए उससे बेटर एक्जाम्पल नहीं था, तो हमने अपने, माप किजेगा मुझे यह कहने के लिए, मुर्खताओं के चलते, कुछ उधारण बच्चे के सामने रख दिये, और वो जिन्दगी भर उसके माइंड में लॉक हो गए, नौकर का उल्टा, मालिक, मालिक का उल्टा नौकर, अब जिन्दगी भर मालिक और नौकर उल्टे बने रहेंगे, आप ब्यूटी देखिए, कि मालिक और नौकर तो एक दूसरे के कॉंप्लिमेंट नी है उस सिस्टम में, पर क्या आपके स्कूल में, मेरे स्कूल में, मैं एजुकेशन मिनिस्टर हूँ, मैं खुछ जिम्मेदारी के साथ ये बात करना चाहता हूँ आपके साथ, और ये स्टम मेरे अंदर कुछ दुख है, बहुत सारी चीज़ों को लेके, कुछ पीड़ा है, दुख का मतलब पीड़ा है, उस पीड़ा का समाधान, शायद हम और आप दोनों मिलके निकाल सकते हैं, इसलिए मैं आपके पास आया हूँ, मैं सिर्फ यहां, हिमानशु भाई या डिंग्रा साब के कहने पे, एक आदा घंटे आपसे बात करके, लेक्चर देखे जाने के लिए नहीं आया हूँ, मैं शायद एक नई शुरुवात करने के लिए आया हूँ, इस देश के, पैन इंडिया फैले हूए एजुकेटर्स के साथ में, क्या हमारे स्कूल्स में कहीं, कॉम्प्लिमेंटरी को समझने का कोई चैप्टर है, ताकि बच्चा ये जान सके कि, ये तो सब एक दूसरे का कॉम्प्लिमेंटरी है, हाव ब्यूटिफुल, अगर मेरे मन में ये भावना आजा है, कि मैं जिस कंप्णी में काम करता हूँ, मैं नौकरी करता हूँ, तो मेरा मालिक मेरे कॉम्प्लिमेंटरी है, और मैं किसी कंप्णी का मालिक हूँ, तो मेरे मन में ये भाव आजा है, कि ये जो नौकर है, नौकर मींज, सामाने शब्द में यूज कर रहा हूँ, एम्प्लॉई है, ये मुझे compliment करता है इसके बिना मेरे company का इस्तितु नहीं है मेरे बिना मालिक का इस्तितु नहीं है मेरे अंदर एक नई तरह का confidence आएगा एक अलग तरह की arrogance खत्म हो जाएगी interpersonal behavior change हो जाएगे इस तरह और पुरस के behavior change हो जाएगे जिंदगी भर उल्टा लगा रहता है उसके बाद पत्रकार बनता है सबसे पहले 12th का रिजल टाने के बाद लिखता है लड़कियों ने बाजी मारी competition कराया था है क्या लड़कियों के बीच में हम एक unwanted animality पैदा कर रहे है कुछ complimentary senses हैं समाज में सब पूरक्ता में चल रहा है प्रकृती में तो बहुत कुछ इतना complimentary है एक दूसरे का मैं इसलिए कहा कि पैरेंट के रूप में देखता हूँ मैं अपने बच्चे के साथ एक दिन market में जा रहा था तो दस मिनिट मैं अपने बच्चे के साथ जा रहा था और उसको कहीं मैं किसी स्कूल को ब्लेम नहीं करता पर कहीं से आया कि ये सड़क पे बैठे हुए लोग तो I mean they are disgusting उसने मुझे कुछ ऐसा he was six years old that time he said something I mean not nasty but something negative about it मुझे लगा ये क्या हो रहा है किनारे भुटा वाला बैठा हुआ था और उसने उसके बारे में कुछ कहा की है तो सब एंक्रोच करके बैठ जाते हैं टाइप का कुछ बोला ठीक है I am not supporting encroaching, encroachment but उस बंदे के प्रती अगर मेरे बेटे के मन में हीन भाव ना है क्योंकि हम complimentary sense पे बात नहीं कर रहे हैं मैंने अपने बेटे से थोड़ी से exercise की मैंने उसे पुछा बट्टा खाते हो हां जी कब-कब खाते हो whenever whenever means on what frequency almost twice, thrice a week sometimes daily also बट्टा कहां से मिलता है fortunately मैं दिल्ली से 50 km दूर मेरा गाउं है जहां मेरे परिवार के खेत हैं अभी होता है उसको यह पता था भुट्टा है तो गाउं से मिलता है तो कब जाते हो गाउं दो-तीन महीने में एक बार जाते हैं तो अगर गाउं से भुट्टा खाना पड़े तो कितना समय लगेगा भुट्टा मिलने में कितनी बार भुट्टा खा सकते हो एक साल में, एक बार, जाद इस जाद है, दो बार, लेकिन दिन में, अगर हफते में दो बार खा लेते हो, तो किसकी वज़े से खा लेते हो, यह तो भुट्टे वाले भाहिया की वज़े से खा लेते हैं, this relationship is important. this relationship is important. इतो वेक्तियों के साथ हमने relationships पहुंचानने कितना complementary fabric है। इसको हमने बात नहीं करते हैं और हमारे पास कई उधारण नहीं हैं, कोई chapters नहीं हैं, कोई theories नहीं हैं, इस सब को बात करने की. नेचर के साथ राने वाने को पहुंचानने की theories नहीं है. आज हम बड़े शान से कहते हैं पेट्रोल की कीमत 50 रुपे लिटर, 60 रुपे लिटर, ये पेट्रोल कहां से आता है, ये ऐसी चीजें हैं जो मैंने की हैं, बच्छों के साथ डिस्कुसिंस की हैं, जिनका जिक्रिमान शू कर रहे हैं, मैं बच्छों के साथ जाता हूं तो इन कुछ नहीं जाता, फिर ये 50 रुपे किसलिए है, इसका तो पता नहीं, तो क्या कर रहे हैं हम, बस हम उसको रटा रहे हैं, 50 रुपे की में पेट्रोल हो जाता है, और उसके बाद जितना बड़े बाप का बेटा, उतना पेट्रोल फूखने का अधिकारी, फरक नहीं जाजी ने रिश्वत लेके पैसे कमा लिए, उसके बाद मैं कितना ही पेट्रोल फूख सकता हूँ, लेकिन अगर उस एज में हमने बच्चे को ये सिखा दिया कि इस धर्ती के सारे इंसानों की हैसित नहीं है मिलके की पेट्रोल की एक बूंद बना सकें, धर्ती के अंदर क का घर चल सके, इसके लिए मैं पचास रुपए देता हूँ, ऐसा ये ना, तो उसको अचानक अपने पचास रुपए की किमत भी समझ में आ जाएगी, कहां जा रहा है ये भी समझ में आ जाएगा और पेट्रोल भी समझ में आ जाएगा, लेकिन हम नेचरल वे में जैसा है वैसे के तरीके से बात नहीं कर पा रहे हैं अपनी क्लास रूम्स में, ये मेरी एक पीड़ा है जो मैं आपके सामने रखना चाहता था, जो मैं चाहता हूँ कि हम सब इस पे ध्यान दें, बहुत सारे ऐसे काम हम कर रहे हैं, एक और उधारण मेरे मन में आता है, मैंने अपन उस बच्चे को समझ में आ गया कि जेंटलमेन तो ऐसा होता है क्योंकि जिस एज में आप उसको ये जेंटलमेन सिखाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें उसकी pictorial understanding जाद है learning level through pictures जाद है पर वो उतना नहीं सीख रहा है जितना आप सिखाने की कोशिश कर रहे हैं 360 degree सीख रहा है और यह हमको सुकार नहीं है कि बच्चा 360 degree सीख सकता है हमको लग रहा है बच्चा तो उतना है सीखेगा जितना हम सिखाएंगे जीफ और जेंटलमेन लेकिन बच्चा तो इस picture को देखके एक image बना रहा है और जिन्दगी भर के लिए कहद करके रहा है उसके बच्चे का फादर अगर किसान है जिन्दगी भर अपने पापा को इसा काम करते है जो सूट टाइवाई लगाने का काम नहीं है जिसमें प्रोफेशन में जिन्द की भर नहीं मान सकता है और मैं यहीं की बात कर लेता हूँ हमने सब ने वो पढ़ा हुआ है यहीं मैं चार लोग खड़े कर देता हूँ और आप से उस कौने में खड़े होके बात करता हूँ कि वो जो फलाने सजन खड़े है ना कौन से वाले the yellow shirt no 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 the gentleman kind of person हम किसको mark करेंगे आप बता दीजिए अगर एक आदमी टाई वाला हुआ तो हम इस कमरे में बैठे हुए लोग पढ़ने वाले नहीं पढ़ाने वाले लोग क्या हमारे मारे मैं तुरंट क्लिक नहीं कर जायेगा कि हम किसके बारे में बात करेंगे जिस आदमीन एक कुर्टा पजामा में खड़ा हो एक बिना शूट बूट में ऐसे निंग्रा साथ की तरहे खड़ा हो एक भाय साथ की तरहे खड़ा हो टाई लगा के और आप उस कौने में खड़े हो I'm talking about the gentleman kind of person and believe me how many of them in this room will not accept will not point out the exactly the person I'm talking about So, यह क्या कर रहे हैं हम कहां से आया है हमारे अंदर हमको भी किसी ने gentleman की picture दिखा दिखा दियोगी किसी समय knowingly or unknowingly So, मैं आप सब लोगों का ध्यान इस तरफ दिलाना चाहता हूं कि हमारे पास जो बच्चा आ रहा है वो 360 डिग्री सीख रहा है आज से पचास साल पहले पढ़ाने का तरीका आपका जो भी था वो बहुत अच्छा था क्योंकि बच्चे के पास में information का सिर्फ दो ही जरिया थे school और parents unfortunately parents के पास में information बहुत कम होती थी as compared to school and teacher teacher का information का knowledge का level कहीं जादे high होता था parents का comparatively and generally specific cases की में बात नहीं कर रहा है कम होता था उस वक्त आपने जो design किया education का system बहुत अच्छा था आज की तारिख में बच्चे के हाथ में mobile है वो बच्चे अपने parents से जादे जानता है आप आपनी तो छोड़ दीजिए वो दुनिया के इतने लोगों से अपने phone पर बैठके बात कर सकता है इतने लोगों से compete कर सकता है किस की तरह के competition में हिस्सा ले सकता है आप assume नहीं कर पाएंगे हम उस बच्चे को पढ़ा रहे हैं आज हम उस बच्चे को नहीं पढ़ा रहे हैं जिसका information के level पे सिर्फ दोई source थे और credibility के नाम पर एक ही source था teacher mother father कभी भी किसी बच्चे के लिए credible source of information नहीं हुए थे आज भी नहीं है लेकिन unfortunately or fortunately technology यहां पहुँच गई है कि उस बच्चे के पास इतने source of information है कि teachers के सारे collective source of information कम पढ़ गए school का हमारे सारे curriculum कम पढ़ गया उसके सामने we have to shape up a mind which is being affected which is being let me use this word which is being attacked day and night through every corner hundred tv channels five thousand games websites, game sites and peer pressers all these things are attacking the mind each and every minute party में भी जाता है तो हुआ एक peer pressure होता है अब हमको इसको handle करना है वो बच्चा हमारे पास में 4 गंटे के लिए आ रहा है 5 गंटे के लिए आ रहा है so we have to shape up our education content and system and processes in a way so that we can make ourselves capable of handling that child sorry to say we have not prepared हम पुराने ढोल पीट रहे हैं भी पुराने तोर तरीकों से उस बच्चे को handle करने की कोशिश कर रहे हैं कि classroom होगा obedient माने जो बच्चा क्लास में कम बोलेगा ज्यादे बोलेगा तो obedient नहीं हुआ जिस classroom में कम सोर मचेगा वो ज्यादे obedient class होगी ऐसा ही हम लोग define करके रखते हैं keep quiet is the definition of being obedient तो यह हमारे पुराने तरीके किसी समय अच्छे रहे होंगे जब evolve हुए आज नहीं है आज आज उसको बोलने नहीं देंगे वो बाहर निकलते ही क्या बोलेगा आपको अंदाजा भी नहीं हो सकता है और इसी का नतीजा है कि एक नई generation हमारी critical पैदा नहीं हो रही है क्यों मैं यह बात कर रहा हूँ मेरे को कोई shock नहीं यह पढ़ाने का मैंने कहा मैं तो educationist नहीं हो और मेरा education profession भी नहीं था मैं तो सही होग से इस field में आ गया और आज मैं यहां खड़ा हुआ हूँ क्यों मैं कर रहा हूँ इसकी बात क्यों as a leader मेरी जरूरत महसूस हो रही है मुझको कि हमें education के content पे classroom को एक classroom को एक आंदोलन में बदलने की जरूरते साथ ही हो आपके पास 40 बच्चे, 50 बच्चे, 30 बच्चे आपके classroom में बैठे हुए हैं और वो आंदोलन की सबसे बढ़े आप सबसे fertile ground है किस चीज के खिलाफ आंदोलन वो जो समाज में चल रहा है उसके खिलाफ आंदोलन समाज में धरम के जगड़े चल रहे हैं हमको classroom में बैठके settle करना पड़ेगा कि ये बच्चा जब जाए तो उन धार्मिक जगड़ों में शामिल ना हो पाए इविन को influence भी करने की जोशिश करे तो उसको clarity है उसको internet पे, whatsapp पे भी कोई ऐसा material मिले तो उसको clarity रहे, नहीं नहीं, I have understood it this is rubbish, that we have to prepare for धरम के जाती के जगड़े हैं, शेत्रवाद के जगड़े हैं critical नहीं है, 5000 साल पहले जिसने कुछ कह दिया उसी को माने बैठे है नया करने की शंता पैदा नहीं हो रही है हमारे बच्चों में आप देखिए, कितने बच्चे हैं जो नया पैदा कर सकते हैं नया सोच सकते हैं, क्योंकि नया करने के लिए रिस्क चाहिए रिस्क लेनी की शंता चाहिए, और रिस्क लेनी की शंता हम लोग नहीं पैदा कर पा रहे हैं बच्चों में क्योंकि हम जब पैदा कर पाएंगे तो हमारी क्लास में पढ़ने वाले 40 बच्चों में से कम से कम 38 के बीचे होनी चाहिए अभी तो 38 में से 40 में से 2 के बीचे उसके बहुत सारे और सही योग कारण हो सकते हैं क्योंकि जब क्लासरूम से revolution से पैदा होगा confidence पैदा होगा नया करने की जिजिवशा पैदा होगी हिमत पैदा होगी तो वो 40 में से 38 बच्चों में पैदा होगी कम से कम और उसका नतीज़ा क्या हो रहा है एक nation जो अपने आप में confident नहीं है एक society जो अपने अपने thoughts पर confident नहीं है अपने thoughts के प्रती critical अपनी conventions के प्रती critical नहीं है कुछ नया करने की हिमत नहीं जटा पा रही है डेड़े जार साल पहले आरे भट ने कहा था शुन्य है शुन्य की खोज की उसने किया और हमने डेड़े जार साल क्या किया हमने डेड़े जार साल गाना गाया जब जीरो दिया मेरे भारत ने दुनिया को तब गिंती आई हमने गाना गाया और उसी शुन्य का डेड़े जार साल पहले जिस हिंदुस्तान ने शुन्य का विश्कार किया उसी शुन्य का इस्तेमाल अमेरिका और यूरोप के साइंटिस्ट ने करके पूरा साइबर वर्ल्ड उस तूने में खड़ा कर दिया हम गाना गाते रह गए जब जीरो दिया मेरे भारत ने दुनिया को तब किंती आई उन्होंने साइबर वर्ल्ड खड़ा कर दिया आज वह Twitter चलाते हैं फेस्बुक चलाते हैं YouTube चलाते हैं हम अपनी लड़के लड़के नखरी करने विज़ते हैं उनके यह पे और हम कहते हैं कि हम तो बहुत महाम देश्टे पहले से हम अच्छे अच्छा आमने किया है काफी कुछ किया है ऐसा नहीं है कि education में कुछ नहीं हुआ मैं with due respect to every educator में कहना चाहता हूँ कि education की आज तक की बहुत achievement है आज मैं अगर आपके सामने खड़ा हो कि इस मंच से बोल पा रहा हूँ और आप में से कोई इस बात को लेके question नहीं कर रहा है कि ये जो आदमी इतनी बड़ी-बड़ी बाते हैं कर रहा है इसका धरम और जाती क्या है वो education की achievement है आज हमारे है आज आपके सामने कोई आदमी internet यूज करता है और आपके मन में कभी भी ये सवाल नहीं उठता मतलब आपके मने समाज के मन में समाज में किसी के मन में सवाल नहीं उठता है कि internet यूज करने वाले की जाती क्या है ज़रा पूछ के तो देख लें इस जाती के लोगों की हिम्मत कैसे हुग इंटरने यूज करने की आज ये कोश्चन नहीं बचा है समाज में वो education की वज़े से है पांसो साल पहले गुलाम खरीदना और रखना या गुलाम की तरह बिकना समाज की सुखिर्ती में था आज कोई भी व्यक्ति इस बात को सुखार करने को तैयार नहीं है अपने सामने किसी गुलाम को बिकते हुए देख कर खुद के लिए गुलाम होके बिकना या खुद के लिए गुलाम खरीदना तो अलग छोड़ दीजिए यह education के achievement है लेकिन जहां नहीं पहुँचें वहां का सर्चा करना जूरी है जो छूट गया education से वह बहुत critical है और वह बहुत slow है शीले मैंने खा हम अतीत के गुणगान में बहुत लग गए है हिंदुस्तान की सबसे बड़ी problem यही है कि हम अतीत का गुणगान बहुत करते हैं हमारे हैं आरे भट हुए थे अरे सर्ची आरे भट हुए थे उसके बाद हमने क्या किया आरे भट तो होके चले गए मुझे कई बार लगता है कि अगर अनिश्टान हिंदुस्तान में पैदा हुए थे तो हिमाले में एक मंदिर बना देते हैं हम लोग उसका और समझा रहे होते हैं अपने बच्चों को चौदे को उसकी परिक्रमा है सीथे चले जाओगे पेठके बलेटके जाओगे तो जल्दी साइंस समझ में आ जाएगी पैदल जाओगे हम सिर्फ चालिशां रट रहे हैं और हम चालिसा का देश बन गये हम नया सोचने की शन्ता कहत्म कर दिए तो तो मैं इस सभा के माध्यम से जैसा मैंने शुरू में कहा कि एक बहुत बड़ा स्वार्थ मुझे यहाँ पे खीच के लाया है और मेरा वो स्वार्थ है साथियो मेरा एक सपना है कि इस देश की politics में education एक बड़ा मुद्दा बने इस देश की सोच में education एक बड़ा मुद्दा मैं एक ऐसे दिन का सपना देख रहा हूं कि हमने बड़े बड़े तरह के election देखे हैं हम आ गए तो गरीबी हटा देंगे हम अटा गए तो हिंदूओं को राज देदेंगे हम आ गए तो मसल्मानों को राज देदेंगे हम आ गए तो इनका यह कर देंगे हमने अलग अलग त खड़ा करेंगे, उस पर election लड़े गा, गलस सपना तो नहीं देख रहा जी, इस सपने को मैं अकिला नहीं सच कर सकता, इस सपने को मैं आप जैसे लोगों को साथ मिलके सच कर सकता हूँ, इस सपने को सच करने के लिए मुझे, मुझे क्या मतलब हमें, as a nation, हम लोगों को बहु discourse की जरुत पड़ेगी, जो अलग-अलग discourses में उलजे हुए लोग है, फसे हुए लोग है, उनको सब को लाके इस platform पे, इस paradigm पे लाके खड़ा करने की जरुत पड़ेगी, आईए, बाद में बात कर लेंगे तुमारे धर्म की जगड़ा के बारे में, आईए पहले education के बार क्या चीज इसमें यह है कि आपके पास में जनतर मंतर सजा हुआ है?